जैसा कि हम सभी जानते हैं कि इस वर्ष 15 अगस्ट 2022 को देश की आजादी के 75 वर्ष पूरे हो जाएंगे आजादी के 75 वर्ष पूरे होने के 75 हफ़ते पहले 12 मार्च 2021 को केंद्र सरकार ने आजादी के अमरित महुत्सव का आगास किया था जो की 15 अगस्ट 2023 तक चलेगा अमरित महुत्सव के आगास के लिए गुजरात के साबर्मती को चुना गया है यही से महात्मा गांधी के नेत्रित्व में दान्डी मार्च शुरू किया गया था आजादी के 75 वर्ष पूरे होने तक अर्थात 15 अगस्ट 2022 तक 75 सप्ता पूरे देश में विभिन्न कारेक्रमों का आयोजन होगा देश के हर राज्य और हर केंद्र शासित प्रदेश के साथ ही भारतिय दुतावासों में भी अनेक कारेक्रमों का आयोजन होगा भारत की आजादी के 75 वर्ष पूरे होने के अवसर पर कारेक्रमों के लिए 269 सदस्य की उच्चस्तरिय राष्ट्रिय समिती का गठन भी किया गया है देश भर में आयोजित प्रदर्शनियों में असायोग आंदोलन, सविने अवग्या आंदोलन, भारत छोडो आंदोलन के साथ ही दांडी मार्च, महात्मा गांधी, नेताजी शुभाष चंद्र बोस और आंदोलन के नेताओं सहित स्वतंत्रता से संबंधित मुख्य स्थल को दिखाया जाएगा, इसके जरिये देश के लोग, देश के युवा और बच्चे उन महावीर योद्धा को जान सकेंगे जो इतिहास के पन्नों में कहीं दबे हुए हैं, साथ ही यहां महात्सव नए ध्रिष्टिकोनों, नए संकल्पों और आत्मनिर्भरता से प्रेर्ण को प्रतिध्वनित करेगा, प्रधान मंत्री नरेंद्र मोदी ने अमरित महात्सव के लिए एक वेबसाइट का उदगाटन किया है, एक आत्मनिर्भर इनक्यूबेटर शुरू किया गया था, जो पारंपरिक कला में शामिल लगभक 40,000 परिवारों की मदद करेगा, जो प्रतिध्र शुर्ण झाल झाल प्राइब देख वाय बादने लिड़ाना प्राइब प्र कirens प्राइब यह यह जनगनमन अधिनायक जया है भारत भाग्य विदाता पंचाब सिंध कुझ रात मराथा द्राविड बुद्कल बंगा जिंध्य ही माचल लमुना गंदा उचल जल दितरंकर तब सुभ नाम जोगे तब सुभ आसिस मांगे काहे तब जया था जया जया है भारत भाग्य विदाता जया है जया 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 था जया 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 था झाल झाल